नमस्कार, मैं मोनिका स्वागत करती हूँ आपका अपने यूट्यूब चैनल पर। इस यूट्यूब चैनल की शुरुआत मैंने लॉकडाउन पीरियड में इंग्लिश टीच करने के लिए की थी, लेकिन मेरे कुछ सब्सक्राइबर्स के मैसेज आ रहे हैं राजस्थान जीके करवाने के लिए। आप सभी को पता है राजस्थान की एक रिच कल्चर है, हेरिटेज है, वाइड हिस्ट्री है, बहुत ही विस्तृत इतिहास है राजस्थान का। तो मेरा एक छोटा सा प्रयास है कि मैं राजस्थान से रिलेटेड सभी एस्पेक्ट्स को क्लियर कर सकूँ। राजस्थान में जितने भी कॉम्पिटिटिव एग्ज़ाम्स होते हैं उनमें से राजस्थान जीके का एक बहुत बड़ा पोर्शन आता है रिटन टेस्ट के अंदर। मुझे उम्मीद है कि मेरी वीडियोस आपके लिए हेल्पफुल होंगी और आपको बहुत कुछ नया जानने को मिलेगा राजस्थान के बारे में। तो इस फर्स्ट वीडियो में आप जानेंगे राजस्थान प्रदेश की स्थिति एवं विस्तार। राजस्थान भारत के उत्तर पश्चिम भाग में स्थित है। राजस्थान राज्य के उत्तर से दक्षिण तक की लंबाई 826 किलोमीटर है और पूर्व से पश्चिम तक की लंबाई आठ सौ उनहत्तर किलोमीटर है। तो राजस्थान की लंबाई चौड़ाई में 43 किलोमीटर का अंतर है। राजस्थान के उत्तर पश्चिम से दक्षिण पूर्व की तरफ अगर विकर्ण खींचा जाए तो इसकी लंबाई है 850 किलोमीटर, जबकि राजस्थान के दक्षिण पश्चिम से उत्तर पूर्व की तरफ अगर विकर्ण खींचा जाए तो इसकी लंबाई है सात सौ चौरासी किलोमीटर। राजस्थान का आकार पतंगाकार है। ये बात सबसे पहले प्रोफेसर टी एच हैटले ने बताई कि राजस्थान का आकार पतंगाकार है, विषम विषम कोणीय चतुर्भुजाकार है। अक्षांश और देशांतरों की स्थिति का अगर हम अवलोकन करें तो हम देखेंगे कि दोनों अक्षांशों के मध्य लगभग सात डिग्री और दोनों देशांतर के मध्य लगभग नौ डिग्री का अंतर है। एक डिग्री देशांतर को पार करने में सूरज को चार मिनट का समय लगता है, इसलिए राजस्थान के पूर्व में और पश्चिम में सूर्योदय का जो टाइम का अंतर है वो है पैंतीस मिनट आठ सेकेंड। मीन्स राजस्थान के अगर पूर्व में यहाँ अगर सुबह पाँच बजे सूर्योदय हुआ है तो राजस्थान के पश्चिम में पाँच बजकर पैंतीस मिनट आठ सेकंड पर सूर्योदय होगा। राजस्थान के पूर्व में आप यहाँ देख सकते हैं धौलपुर है और राजस्थान के पश्चिम में जैसलमेर है। मीन्स धौलपुर में जैसलमेर से पैंतीस मिनट आठ सेकंड पहले सूर्योदय होता है। तो राजस्थान में सबसे पहले सूर्योदय और सूर्यास्त जहाँ होता है वो है धौलपुर, और जैसलमेर में राजस्थान में सबसे बाद में सूर्यास्त होता है और सबसे बाद में ही सूर्योदय होता है। राजस्थान में मध्य का जिला जो राजस्थान के बिल्कुल बीच में स्थित है वो है नागौर। अजमेर और चित्तौड़गढ़ दो ऐसे राज्य हैं जिनकी सीमा समाप्त होने के बाद फिर से दूसरे स्थान से शुरू हो जाती है। जैसे आप देख सकते हैं अजमेर, और जो ये पोर्शन है ये भी अजमेर का है। ठीक इसी तरह ये चित्तौड़गढ़ और ये पोर्शन है जो ये भी चित्तौड़गढ़ का है। तो ये दो ऐसे राज्य हैं जिनकी सीमा समाप्त होने के बाद फिर से दूसरे स्थान से शुरू हो जाती है। पंजाब के साथ सबसे छोटी अंतर्राष्ट्रीय सीमा नवासी किलोमीटर है, जबकि अंतर्राष्ट्रीय सीमा रेड क्लिफ 1070 किलोमीटर है। पाकिस्तान सीमा पर सर्वाधिक नज़दीक जिला मुख्यालय श्री गंगानगर में है, जबकि पाकिस्तान सीमा पर सबसे दूर जिला मुख्यालय व नज़दीक संभाग मुख्यालय बीकानेर में है। राजस्थान के उत्तर में कोणा गांव है जो गंगानगर तहसील में है, जबकि दक्षिण में बोरकुंड गांव है जो कुशलगढ़ तहसील में है। पूर्व में सिलाना गांव राजाखेड़ा तहसील में और पश्चिम में कटरा गांव सम तहसील में है। जैसे कि प्रोफेसर टी एच हडले ने बताया कि राजस्थान पतंगाकार है, पतंग के समान राजस्थान की आकृति है। ठीक इसी तरह से राजस्थान के अंदर कुछ ज़िले ऐसे हैं जिनकी कुछ विशेष आकृतियां हैं, जैसे जालोर जिला वेल मछली की तरह से है, उदयपुर ऑस्ट्रेलिया की तरह से है, राजसमंद तिलक के समान आकृति है, जोधपुर को मयूराकार कहा गया है और जैसलमेर को समभुजा समबहुभुजाकार कहा गया है। राजस्थान की ही तरह राजस्थान का जिला टोंक भी पतंगाकार है। कर्क रेखा भारत के मध्य से होकर गुजरती है और राजस्थान में कर्क रेखा की लंबाई 26 किलोमीटर है। तो ये है प्रदेश की सामान्य स्थिति एवं विस्तार। मुझे उम्मीद है आपको ये वीडियो पसंद आई होगी और राजस्थान की स्थिति से संबंधित जो कंसेप्ट हैं वो आपके क्लियर हुए होंगे। अगर आपने अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब करें ताकि मैं फ्यूचर में कोई भी वीडियो अपलोड करूं तो उसकी नोटिफिकेशन आपके पास आ जाए। अगर आपको वीडियो पसंद आई है तो लाइक करना मत भूलें।
नेक्स्ट वीडियो में हम चर्चा करेंगे राजस्थान के पड़ोसी राज्य एवं देश। डेली मैं एक या दो वीडियो अपलोड किया करूँगी, जिससे आपको जानने को मिलेगा राजस्थान के बारे में। Thank you.